सिर्फ तीन दिनों में ही तीन पेज को ग्रो किए हैं चाइनीज वीडियो डालकर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक पेज है जिस पर एक लाख से भी प्लस फॉलोवर्स है। यहाँ पर दूसरा पेज देख लो, इस पर भी एक लाख फॉलोवर्स है। तीसरा पेज देख लो, इस पर भी एक लाख फॉलोवर्स है। तो आज हमारे भाई बताएंगे कि आप लोग Facebook से Copy Paste करके किस तरह की वीडियो डालकर बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं और इनके पास वो हर एक Trick है जिससे आप चेक कर सकते हो कि कॉपीराइट मेरे वीडियो पर आएगा या नहीं आएगा, पहले ही चेक कर सकते हो। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा कमाल के होने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो परवेज भाई, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर।
जी।
तो सबसे पहले आप अपने बारे में हमारे ऑडियंस को बताइए।
जी सर, मेरा नाम है परवेज़ रेहान और मैं यूपी सीतापुर का रहने वाला हूँ और जो है मैं एक पेशे से एक टीचर हूँ। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे अपने चैनल पर इनवाइट किया है, इसके लिए भाई आपका बहुत बहुत thank you so much.
Sir, तो क्या आप Facebook पर Copy Paste का काम करते हैं आप?
जी जी भाई, मैं पिछले एक साल से जो है Facebook पर कॉपीराइट कंटेंट अपलोड कर रहा हूँ और वहाँ से अच्छी खासी मैं अर्निंग कर पा रहा हूँ। मैं जो है आठ दस पेजों पे वर्क कर रहा हूँ, मेरी टीम है और वो जो है कंटिन्यू लगातार जो है Facebook पेजेस पे वर्क कर रही है। तो इस तरीके से जो है हम अच्छे खासे डॉलर बना रहे हैं और मैं आपको जो है शॉर्ट के माध्यम से दिखाऊंगा कि हम जो है किस तरीके से अपने पेज पर वर्क करते हैं और मेरे पास कितने सारे पेज हैं और जिन पे अच्छे खासे हंड्रेड के तक उस पर फॉलोअर भी हमारे पास ऐसे पेजेस हैं अवेलेबल, जो मैं शॉर्ट के माध्यम से आपको दिखाऊंगा सभी को।
तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि आप Facebook पर पेज कैसे बनाते हैं।
जी जी, तो Facebook पर पेज बनाने के लिए नॉर्मल जो है आपको आपके पास आईडी होनी चाहिए, जो हम लोग यूज करते हैं वो आईडी होगी। उस आईडी पे आप जाएंगे, Facebook पेज का ऑप्शन होगा, आप वहां से इजीली जो है क्रिएट कर सकते हैं। और यहां पर बिल्कुल डिटेल से जो है बताना पॉसिबल नहीं है, वो आप जो है वीडियो देख सकते हैं कि Facebook पेज पर कैसे बनाए जाते हैं। ये बहुत ही सिंपल सी दोस्तों बात है। आप इसको जो है अपनी प्रोफाइल से एक पेज का ऑप्शन होता है, वहाँ पे जाएंगे और वहाँ से आप पेज जो है इजीली क्रिएट कर सकते हैं।
जी सर, तो जहां से आप बता रहे हैं वहां से क्या पेज क्रिएट करने पर पेज रियली में वायरल होता है?
जी जी, वो वहीं से पेज क्रिएट होता है, बिल्कुल ही जेन्युइन वो पेज बनेगा। आप उसका अपना नाम दे सकते हैं पेज का, और उसी पेज जब वो पेज आपका बन जाएगा तो उसके एक महीने बाद जो है उस पेज पर अर्निंग स्टार्ट होती है। आप उस पर वर्क करेंगे, वॉच टाइम कंप्लीट करेंगे और फाइव साठ के जो है आपका वॉच टाइम कंप्लीट करना पड़ेगा और पाँच हज़ार जो फॉलोअर होते हैं क्राइटेरिया Facebook का, वो जब कंप्लीट हो जाएगा और आपका पेज जो न्यू पेज होगा वो वन मंथ ओल्ड हो जाएगा, यानी कि एक महीना पुराना हो जाएगा पेज, तब आप जो है उस पर अर्निंग कर सकते हैं।
जैसे कि अगर हम पेज बनाएं तो एक महीना बाद उसे अर्निंग कर सकते हैं, है ना?
जी जी भाई जी, एक महीने बाद जो है आपकी अर्निंग उस पर स्टार्ट होगी और जब आपका क्राइटेरिया पूरा हो जाएगा, साठ के जो वॉच टाइम होता है लगभग एक हज़ार घंटे और पाँच हज़ार जो फॉलोअर होता है वो जब आपका कंप्लीट हो जाएगा और आपका पेज एक महीना ओल्ड होना चाहिए, तभी आप अर्निंग कर पाओगे।
तो अब आप हमें ये बताएं कि जो पेज बनाते हैं आप, ठीक ना, और उस पर वीडियो अपलोड करते हैं, तो आप अपने पेज पर किस कैटेगरी का वीडियो अपलोड करते हैं? जैसे मूवी क्लिप हो गया, सीरियल हो गया और बहुत सारी कैटेगरी है, तो आप अपने पेज पर किस कैटेगरी पर काम करते हैं?
जी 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 भाई, देखिए मैं जो है पेज पे जब स्टार्टिंग होती है पेज की, जैसे कि मान लिया मैंने पेज क्रिएट किया और पेज एक महीना जब ओल्ड हो गया तब हम लोग उस पर फर्स्ट जो है वीडियो डालते हैं। तो पेज जो है पहले जब पेज बिना मोनिटाइज होता है, यानी कि जब हमारा पेज बिल्कुल ही न्यू होता है, फ्रेश होता है, वो एक महीना बस क्या होना होता है, ओल्ड होता है। यानी कि पेज को आज अगर हम बना दिए हैं तो बना के डाल देंगे और उसके बाद जो है जब एक महीना हो जाएगा तब हम उस पर जो है वर्क करना स्टार्ट करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, उस पर जो है हम फ़ोटोज़ लगाएंगे, वीडियोज़ लगाएंगे और रील्स लगाएंगे। तो उसमें क्या है, आपको रील्स जब आप डालोगे, डेली है 3 से 4 आपको रील्स डालनी है, तो रील्स के माध्यम से आपका जो वॉच टाइम होगा 60 के वो कंप्लीट करोगे। अब ये जल्दी कैसे कंप्लीट करना होता है, तो इसके लिए ये दोस्तों एक ट्रिक्स होती है कि आप अपने फेसबुक पे क्रिकेट की लाइव स्ट्रीम करोगे। जब आप फेसबुक पे क्रिकेट की लाइव स्ट्रीम करोगे तो वहाँ पे बहुत से जो है व्यूअर आएंगे और आपके लाइव स्ट्रीम पे रुकेंगे, तो आपका जो मोनिटाइज होगा पेज वो बहुत ही जल्दी हो जाएगा। 1 से 2 दिन में हम लोग करते हैं। हालांकि कॉपीराइट का इशू रहता है, लेकिन जो मैं ट्रिक्स बताता हूँ, जिस तरीके से मैं अपने पेज पे वर्क करता हूँ, वो कुछ ट्रिक्स हैं। उस ट्रिक्स से आप जब अप्लाई करोगे तो आपके पेज पर कॉपीराइट नहीं आएगा और आपका जो पेज होगा वो सिर्फ और सिर्फ 1 से 2 दिन में आपका जो 60 के क्राइटेरिया है वो कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद में जब पेज आपका मोनिटाइज हो जाएगा तब जो है हम लोग दूसरे तरीके से वर्क करते हैं। वो जो है हम लोग फिर फॉरेनर कंटेंट वहाँ पे लगाते हैं। फॉरेनर कंटेंट का मतलब होता है कि ऐसा कंटेंट जो गोरा देखता है। गोरा देखता है मीन्स ये होता है कि जो विदेश में लोग होते हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूके हो गया, इस तरीके की जो ऑडियंस होती है, फिर हम लोग उन लोगों को टारगेट करते हैं और उन लोगों को उस टाइप का कंटेंट दिखाते हैं।
जी सर, इतना तक तो सही। तो अब आप हमें ये बताएं कि अभी तक आप कितने पेज को वायरल कर चुके हो फेसबुक पर?
जी जी भाई जी, जैसा कि मैंने बताया है कि मैं जो है, मेरी एक टीम है 6 लोगों की, मेरी एक टीम प्रॉपर वर्क करती है। तो हर बंदा 4 से 5 पेज लेके चलता है, 4 से 5 बंदा हर पेज लेके चलता है। मीन्स हम लोग एक साथ में जो है 20 से 25 पेजों पर वर्क करते हैं। तो 20 से 25 पेजों पर वर्क करते हैं, जिसमें से कुछ पेज हमारे रेड हो जाते हैं जो डॉलर बना के नहीं दे पाते, लेकिन 10 से 12 पेज जो है हमारे ऐसे होते हैं जो हमको अच्छा खासा डॉलर बना के देते हैं। और हम उस पर कौन सा कंटेंट डालते हैं, फॉरेनर कंटेंट डालते हैं। अब फॉरेनर कंटेंट जैसे कि अभी मैं बताया कि ऐसा कंटेंट जो फॉरेनर लोग देखते हैं, जो विदेशी लोग देखते हैं। अब इसका इसलिए ऐसा डालते हैं क्योंकि जो फॉरेनर का जो सीपीएम होता है, अब सीपीएम क्या होता है, सीपीएम होता है कॉस्ट पर थाउजेंड। इसका मतलब ये होता है कि आपके जो है 1000 जो अगर व्यू आएंगे तो आपको वहाँ पे इतने डॉलर मिलेगा। अब जैसे कि सीपीएम की बात की जाए तो सीपीएम सबसे हाईएस्ट अभी जो है चल रहा है ऑस्ट्रेलिया का 19.57% चल रहा है। उसके बाद डेनमार्क का है तो इस तरीके से दो ये ऐसे कंट्रीज़ हैं जहाँ का सीपीएम बहुत ज़्यादा हाई है। तो अगर आप वहाँ पे फॉरेनर फॉरेनर ग्रुप्स में आप वीडियो शेयर करोगे तो वहाँ पे अगर आपका एक दो तीन चार हज़ार भी अगर व्यू आ जाता है तो आप अच्छा खासा वहाँ से डॉलर बना सकते हो। इंडिया का सीपीएम दोस्तों बहुत ही कम रहता है, 0.25 के आसपास रहता है। तो यहाँ पर व्यू ज़रूर ज़्यादा आ सकते हैं, लेकिन जो सीपीएम लो होता है तो इसलिए आप अपने पेज पे ज़्यादा अर्निंग नहीं कर सकते हो। तो हम जो है दोस्तों जो है मिनिमम जो है हमारे पेजेस है मैक्सिमम के तरीके से पाँच छः बहुत ही ज़्यादा बड़े पेजेस हैं जिस पे हंड्रेड हंड्रेड के जो है फॉलोअर हैं, जो मैं यहाँ पे आपको दिखा पा रहा हूँ। ये हमारा पेज है, इस पे देखिए, इस पे जो है 138 के हमारे पास फॉलोअर हैं। और ये देखिए दोस्तों, इस पे 19 के हमारे पास फॉलोअर हैं। और ये देखिए दोस्तों 111 हमारे पास जो है यहाँ पे फॉलोअर्स हैं। तो इस तरीके से हमारे पास पेजेस हैं और भी बहुत ज़्यादा हमारे पास पेजेस हैं। तो चार पांच ऐसे पेजेस हैं जो बहुत ही ज़्यादा फॉलोअर वाले हैं हमारे पास।
तो आप सबसे ज़्यादा किस मंथ में अर्निंग किए हो, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे कि होता है ना कि आप अर्निंग कर रहे हो तो वो तो कर ही रहे हो, लेकिन जो सबसे ज़्यादा कि, कितना आप अर्निंग उठाए हो फेसबुक से?
जी जी भाई, तो हमारे पास जो एक पेज है, अगर मैं बात करूं तो उस पेज से अभी तक मैंने सबसे ज़्यादा अर्निंग की है, 800 प्लस डॉलर हुए हैं। आठ सौ सड़सठ डॉलर के आसपास जो है हमारा एक पेज जो है वन मंथ में वो अर्न करके दिया है। और बाकी जो है हमारे और भी पेजेस हैं जिस पे जो है उससे कम थोड़ा अर्निंग हुई है, लेकिन मेरी अर्निंग जो है पिछले मंथ की अगर मैं बात करूं तो आठ सौ सड़सठ डॉलर के आसपास हुई है। ये आप देख भी सकते हैं, ये हमारा पेजेस है और उस पर आप देख सकते हैं अर्निंग कि ये हमारी अर्निंग हुई है, एक पेज की है ये अर्निंग।
तो आप जो वीडियो लेते हो Copy Paste करने के लिए, ठीक ना, तो वो कौन कोई साइट से लेते हो, यूट्यूब से लेते हो या फेसबुक से लेते हो, कहाँ से आप वो वीडियो लेते हो जिससे आपको थोड़ी सी कम प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है?
जी जी भाई, देखिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है, देखो हालांकि कॉपीराइट कंटेंट उठाने के बहुत से प्लेटफॉर्म हैं, यहाँ पे मैं आपको भी बताऊंगा ऐप्स के माध्यम से। ये एक ऐप्स जो शो हो रहा है आप यहाँ से उठा सकते हो, और ये एक ऐप्स है चाइनीज़ टिकटॉक्स, एक होता है चाइनीज़ टिकटॉक्स। अब चाइनीज़ टिकटॉक्स ही क्यों उठाना है वीडियो, चाइनीज़ टिकटॉक्स की ही क्यों वीडियो उठाना है, क्योंकि दोस्तों चाइना में फेसबुक बैन है। तो अगर चाइना में फेसबुक बैन है, अब वहाँ से चाइनीज़ टिकटॉक से कोई अब वीडियो उठा के डालोगे अपने फेसबुक चैनल पे, तो वहाँ पे कॉपीराइट का इशू जो है बहुत ही कम हो जाता है। हालांकि एक प्रॉब्लम ये आ जाती है कि अगर आप चाइनीज़ टिकटॉक से जो है कोई वीडियो उठा के लाओगे और हो सकता है कि वही वीडियो किसी दूसरे बंदे ने, किसी दूसरे आदमी ने पहले से ही फेसबुक पेज पे अपलोड कर रखी है, तो वहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है। तो उसकी एक ट्रिक ये है कि आपके पास होना चाहिए two B D extension. Two B D extension यहाँ पे मैं शॉर्ट दिखा रहा हूँ आपको, ये आपके पास एक्सटेंशन होना चाहिए। अब ये एक्सटेंशन क्या कमाल करता है दोस्तों कि अगर आप चाइनीज़ टिकटॉक की कोई भी वीडियो की लिंक उठा के लाएंगे और इस जो है ऐप्स पर आप पेस्ट करेंगे तो ये आपको पूरा उस वीडियो का डेटा दे देगा कि ये आपकी जो वीडियो है वो फेसबुक पे है या नहीं है। तो अगर वो वीडियो Facebook पर नहीं है तो आप जो है इस वीडियो को Facebook पर लगाएंगे और आप तब जो है आपका उस वीडियो पे 100% कॉपीराइट नहीं आएगा। और यही मैं Trick अपनाता हूँ, ये बिल्कुल ही जेन्युइन Trick है, कॉपीराइट का यहाँ पर कोई भी मसला या इशू नहीं आएगा।
तो आपने तो पूरा राज ही खोल दिया सर, तो आपके लिए तो एक लाइक बनता है। तो हमारे ऑडियंस देख रही है हमारे वीडियो को, तो एक लाइक जरूर कर दे सर के लिए, क्योंकि ये वो राज बताए हैं जो अभी यूट्यूब पर कोई भी नहीं बताया है। मैं दावा करता हूँ कि ऐसा Trick अभी तक कोई भी यूट्यूब पर नहीं आया है, तो सर के लिए एक लाइक बनता है। और सर बहुत बहुत धन्यवाद जो आप मेरे चैनल पर आए। तो, तो इस वीडियो को अभी इतना ही में एंड करते हैं। तो सर का चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जाकर सर को सब्सक्राइब करो, वीडियो को देखो और आगे सपोर्ट करो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।